नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। HDV News देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा, मेरे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। अजय पत्रकार जी, आज चलिए दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal की विशेष चर्चा कर लेते हैं। विशेष मैं इसलिए कह रही हूं कि देखिए, पहले तो अध्यादेश पर अभी केजरीवाल अभी नाराज चल रहे हैं, अभी थोड़े नाराज चल रहे हैं केंद्र सरकार से, और हर जगह वहां पर मदद मांगने के लिए जा रहे हैं, कभी शरद पवार, कभी राहुल गांधी, कभी खड़गे, कभी ममता बनर्जी। अब एक नई बात सामने आ गई है, नई ड्रामेबाजी। देखिए, पीएम मोदी की डिग्री फर्जी है, डिग्री दिखाओ अभियान आपने संसद के अंदर तक सुन लिया होगा, संसद के कितनी कार्रवाई इनके हंगामे के वेट चढ़ गई, और अब इसी डिग्री पर केजरीवाल ने रिव्यू पिटीशन दायर की है, जिसमें कहा गया है कि कोई वेबसाइट पर डिग्री नहीं है, केवल एक ऑफिस रजिस्टर के नाम से एक वेबसाइट है जो कि फर्जी है, जिसमें सिग्नेचर नहीं है। और इसी मामले में केजरीवाल ने रिव्यू पिटीशन याचिका दायर किया है। अब सर ये बताइए, एक बार फिर से पीएम मोदी की डिग्री का बखेड़ा लेकर आना, ये क्या दर्शाता है? क्या 24 के पहले केजरीवाल को डर सता रहा है, अभी कांग्रेस का समर्थन नहीं मिल रहा है, क्या इसी वजह से ये नया हथकंडा है? क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसा है, केजरीवाल के सामने समस्या ये है कि कहावत नहीं, नाच ना आवे आंगन टेढ़ा।
हम्म। हाँ,
दूसरा है, दीपक जब बुझने को होता है तो तेज चलता है और फड़फड़ाता बहुत है।
ठीक है, हम्म।
वही पोजीशन इनकी है।
हम्म।
ये शीश महल के घोटाले में इन्होंने पूरे दिल्ली भर को शराब पिला दी, सस्ती शराब, तो हर जगह फंसते जा रहे हैं।
ठीक है, बिल्कुल।
इनके सब लोग आप समझ लीजिए जेल में चले गए।
हम्म।
तो इनका असल में कुछ रहा, इनके साथ गंजा और पंजा का रहा।
हम्म।
अब इनके साथ पोजीशन क्या है कि ये फड़फड़ा रहे हैं, चूँकि ये दीपक आखिरी बार जब बुझने होता तो ये जानबूझ के इस तरह की हरकत कर रहे हैं कि हमको मतलब लोग हमको जाने और हमारा प्रपोगंडा होता रहे लाइमलाइट के लिए।
हम्म। जी। लाइमलाइट में आने के लिए कोशिश की जा रही है। जी।
तो ये फ्री में प्रचार कराना हर जगह जैसे जाते जैसे उद्घाटन था वहाँ तो जानबूझ के गए कि हमको मीडिया से कवरेज मिलेगा, मान लिया हम धक्का दे दिए गए या कुछ हो गया तो हमको और कवरेज मिलेगा, तो वहाँ बोले हमको पाँच मिनट बोल लेने दो, बोले दस मिनट।
ठीक है। हम्म।
तो ये सब प्रपोगंडा, ये प्रपोगंडा के वास्तव में मिनिस्टर है और प्रपोगंडा इनका रह गया है, सब कुछ इनका ओपन हो गया।
ठीक है।
कोई पार्टी इतने दिनों तक ये किसी को अनपढ़ राजा बोलेंगे, किसी को कुछ बोलेंगे, किसी को कुछ बोलेंगे। अब इन्होंने क्या है कि इनकी इतनी बेइज्जती हो चुकी, हाई कोर्ट पहले इनके ऊपर पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना लगा चुका है।
हम्म।
अभी क्या हुआ, दो तीन रोज़ पहले कोर्ट ने इनको झाड़ा, क्यों नहीं गए, तो इनके वकील ने बताया चूँकि ये चीफ मिनिस्टर अपने को बहुत कुछ समझते हैं, ये लोगों का जब वो आया तो ये लोग पता चला गए नहीं दो तीन रोज़ पहले तारीख, तो उनके वकील ने कहा जब पूछा कि भाई क्यों नहीं, तो आप समझ लीजिए उस वकील ने बताया कि साहब वो आ नहीं पाए कुछ वजह से। तो बोले इसके पहले भी आप नहीं आ पाए थे। बोले इसके पहले, उसके पहले जब भैया तो बोले हमें नोटिस ही नहीं मिली, तो नोटिस इशू कर दी गई।
हम्म। ठीक है। हाँ।
अब आपको बताना है कि दो तीन रोज़ पहले जो तारीख हुई उसमें लोगों ने क्या चालाकी की कि बोले हमारे पास वो नहीं है, जो फाइल हुआ है उसके पेपर नहीं, डॉक्यूमेंट नहीं।
हम्म।
तो आपको बताना है उनका यह था कि डॉक्यूमेंट के नाम पे अगली डेट पड़ जाएगी, फिर अगली डेट में हम रिसीव करते हैं। तो अपोजिट साइड के एडवोकेट ने क्या किया, तुरंत इनको डॉक्यूमेंट और कोर्ट ने तुरंत डॉक्यूमेंट इनको अवेलेबल करा दिए तुरंत। अब इनके हाथ के तोते उड़ गए। तो बोले कि अब आप बताइए, तो आप समझ लीजिए ऑनरेबल जज ने, मजिस्ट्रेट ने खुद इनसे कहा तो आप किस तारीख को आ सकते हैं, तो इनको डेट दे दी। अब ये चारों तरफ से फंस गए हैं।
हम्म।
दूसरी आपको बताना है कि इतनी ताजुब की बात है, इतना बड़ा बेवकूफ़, इतना बड़ा बदतमीज आदमी कि वहाँ के वेबसाइट में आया, जब मोदी चीफ मिनिस्टर बने थे तो वहाँ बोर्ड बने थे, बाकायदे उन्होंने वेलकम किया था, वहाँ कार्यक्रम किया था, बाकायदे उसके पेपर की कटिंग, उसका रोल नंबर, इनरोलमेंट नंबर, सब कुछ वो वेरीफाई किया।
हाँ। हम्म।
इनके आदमी का एक एक नहीं, पचास पचास सौ सौ वहाँ पड़े रहे, जो दिल्ली राज के सरकार के खर्चे से, जिन्होंने लाखों रुपया इसी बात में बनाया, वहाँ जाके पता लगा सब कुछ हो गया।
हम्म। हम्म।
फिर आपको हाई कोर्ट ने डिसीजन दे दिया। हाई कोर्ट ने ये भी कहा कि भाई इनकी डिग्री है इसका ये, और उनके बाकायदे उसमें वेबसाइट में बाकायदे उनके डिजिटल उस पर सब कुछ है। उसके बावजूद भी एक रटन लगाए हुए अगला, क्योंकि हम अगर रेस के घोड़े के पीछे टंगड़ी मारेंगे तो शायद हम कुछ आगे हो जाए, तो उनको अकल, मगर ये नहीं मालूम है वो रेस का घोड़ा जो टंगड़ी भी मारता हो बहुत तगड़े से और पूंछ भी मारता हो, इनके टंगड़ी और पूंछ दोनों लगनी बाकी है।
ठीक है।
ये उसी का इंतज़ार करना है।
हम्म।
जो आदमी आज समझ लीजिए निन्यानवे रुपए की शर्ट पहनता, सौ रुपए की, आज इतने बड़े शीश महल में रह रहा है, तो कभी-कभी आदमी इतरा जाता है। तो कहते नहीं किसी को एक बार यमराज यहाँ से एक जने को ले गए, एक जानवर को, वहाँ बड़े अच्छे माहौल में रखा तो उसकी तबीयत ख़राब हो गई, तो उसको फिर भारत में भेज दिया। तो हमको लगता है यही पोजीशन है, दिल्ली में भी एक दो लोग आ गए, तो उनकी भी पोजीशन वो इस लायक नहीं है, बहुत जल्दी जा रहे हैं।
हम्म।
अच्छा, अब कोर्ट वाली तारीख का आपको बता दे रहे हैं कि इन्होंने क्या किया, देखा मौके का फ़ायदा, इसको फिर रिव्यू डाल दीजिए। रिव्यू डालने से मामला चलता रहेगा तो एक प्रकार से इनको टाइम मिल जाएगा।
ठीक है।
तब तक इनको ये कहने का होगा कि मुख्यमंत्री की वो, अब इनकी योग्यता देख लीजिए, ये भी सिर्फ आईएएस को इन्होंने क्वालिफाई किया लोअर लेवल के, ये कभी कमिश्नर नहीं रहे, कभी वो नहीं रहे, ये पढ़े ज़रूर हैं मगर ऐसा नहीं कि यूनिवर्सिटी के बहुत टॉपर रहे हों, इन्होंने रिसर्च किया, वो भी लोग क्वालिफाइड होते हैं।
हम्म।
कल इन्होंने यही बदतमीजी यूनिवर्सिटी में की, यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी में अगर बीसी चाय ले तो इनको नीचे उतार देता। ऐसी कई जगह हुआ है कि चीफ मिनिस्टर नाम का कोई भी आदमी यूनिवर्सिटी का कुछ भी नहीं होता है।
हम्म।
आप याद रखिए, बीसी वो होता है राज्यपाल, राज्यपाल के अंडर में यूनिवर्सिटी होती है।
बिल्कुल। हम्म।
और ऐसे हिंदुस्तान में एक नहीं हजारों एग्जाम्पल है कि पुलिस फोर्स खड़ी रही, कॉलेज के अंदर नहीं उतर पाई, अंदर नहीं आ पाई। प्रिंसिपल को इतने ऑर्डर होते हैं, इतने ऑर्डर होते हैं कि पुलिस और उसमें छात्रों में सुबह से शाम तक चलती रही। उसी का नाम डॉक्टर राम मनोहर लोहिया कहते थे उस समय, उसी का नाम दीनदयाल उपाध्याय कहते थे। ये इतने बड़े बड़े लोग थे जहाँ पे शिक्षा जगत पे इन लोगों ने काम किया, ये लोग सम्मान करते थे, मगर ये शिक्षकों का भी सम्मान करना नहीं जानता है।
ठीक है।
एजुकेशन व्यवस्था पूरी बिगाड़ दी। अच्छा, डिग्री का क्या है, इनको असल में सपने आते हैं, कहीं आता बावन करोड़ का ये, कहीं बाथरूम का।
हम्म।
उस दिन वो आया नीतीश कुमार, बाथरूम देख करके बदल गया। अब इनको क्या लग रहा है, डिग्री डिग्री इनको रोज आना सपना आता है, हमारी डिग्री होने वाली, इस चक्कर में ये डिग्री डिग्री चिल्ला रहे हैं।
हम्म। तो सर ये बताइए कि प्रधानमंत्री कितने पढ़े लिखे हैं, इस पर जनता ने पहले ही जवाब दे दिया है। अब वापस से जनता का ध्यान भटकाना ये किस बात का संकेत दे रहा है? और ये भी बताइए कि केजरीवाल जो डिग्री दिखाओ अभियान में फेल हो चुके हैं, अध्यादेश जो आकर केजरीवाल के ऊपर माथे पर समझिए कि और एक संकट गहरा गया है, उस पर केजरीवाल बच तो नहीं पा रहे हैं, लेकिन ये नए नए हथकंडे अपनाकर वैसे कौन सी पार्टियों को आकर्षित करने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, मैं आपको इस टॉपिक में बताते हैं, ऑफ द रिकॉर्ड एक बात यह है कि सोनिया जी, खड़गे जी और शरद पवार जी सब लोग बैठे थे।
हाँ।
वहाँ पे तीन बड़े नेताओं ने बात कही कि देखिए डिग्री विग्री की कोई वैल्यू नहीं होती, अगर डिग्री आ जाएगी तो इंदिरा गांधी कितना पढ़ी लिखी थी, वहाँ कहा गया।
हाँ। हाँ। ठीक है। हम्म।
वास्तव में कितनी थी?
हम्म।
बहुत कम क्वालिफिकेशन थी, बहुत कम।
हम्म।
ममता बनर्जी कितनी पढ़ी लिखी थी, उनकी डिग्री बाद में आई। तमाम ऐसे लीडर हुए हिंदुस्तान में। एक दिनशा पटेल था, वो कक्षा आठवां पास था, बहुत बढ़िया मिनिस्टर था दिनशा पटेल।
हम्म।
एक बंगारू लक्ष्मण वो थे उसके झारखंड के, तो उनको चीफ मिनिस्टर के बाद सेंट्रल मिनिस्टर बनाया जा रहा था, तो उनके साथ भी डिग्री की बात हुई थी।
हम्म।
तो समस्या है, शरद पवार ने कहा था ये मुद्दा मत उठाओ, समझाया था, वरना ये मुद्दा अगर खुलेगा हर पार्टी में तो बड़ी बुरी मुसीबत होगी, बड़ी बुरी मुसीबत होगी कि हर पार्टी, एक पार्टी का लीडर बता रहे हैं, वो पता चला एक रिसेप्शनिस्ट थी होटल में, अगर उसकी डिग्री आ जाएगी।
हाँ। मतलब हर पार्टी पर गाज गिरेगी। हाँ। हम्म। अच्छा।
एक लड़का और इंग्लैंड गया तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं आजकल कि पता चला वो जैसे रह रहे हैं, मान लीजिए झारखंड में रह रहे हैं, तो वो बॉम्बे गया लड़का, थोड़ा बहुत बाल आल बना, बोले कहाँ गए थे, बोले रशिया से पढ़ के आए।
हम्म।
तो समस्या ये है कि शरद पवार ने समझाया था डिग्री को नहीं, इनकी डिग्री होने जा रही है, ये निश्चित आप नोट कर लीजिए।
ठीक है। हम्म।
और इनके यहाँ सबकी डिग्री हो चुकी, इनकी केजरीवाल की निश्चित तौर पर डिग्री होगी, इसलिए डिग्री डिग्री इसको लगी है।
ठीक है। ठीक है, तो देखिए एक बार फिर से पीएम मोदी के डिग्री का जो मामला है वो एक बार फिर से केजरीवाल ने उठाया है और इसी को लेकर उन्होंने कोर्ट में रिव्यू पिटीशन डाला है जिसकी सुनवाई 30 जून को होने वाली है। तो इंतजार रहेगा और इंतजार आप भी कीजिए, हम आपको पल पल से अपडेट देते हुए नजर आएंगे। बहुत शुक्रिया सर डिबेट में जुड़ने के लिए और देखने वाली बात होगी, लेकिन आप क्या सोच रहे हैं ये कमेंट में बताइए। पीएम मोदी की डिग्री दिखाओ अभियान की शुरुआत एक बार फिर से केजरीवाल ने छेड़ दी है, इससे जनता को क्या मतलब या इससे जनता क्या सोच रही है? क्या ये केजरीवाल का नया हथकंडा राजनीति में एक बार फिर से अपने आप को सुपीरियर दिखाने के लिए, या फिर एक बार फिर से अध्यादेश मामले में झटका लगा, एक बार फिर से कांग्रेस का साथ नहीं मिला, तो क्या बौखलाहट पीएम मोदी की डिग्री के द्वारा वा-, वापस से बाहर आ रही है? कमेंट करके बताइए। बहुत शुक्रिया आपका।